जैसा कि हम आपको बता दे कि सहो पंचायत में एक और मुख्या कंडिडेट का इंटेव्यू लेने के लिए हम आ गये हैं तो सबसे पहले सरका हम अपने चैनल में स्वागत करते हैं लाइब जी मिला जी जी मैं आपके चैनल के माध्यम से आज जैसे छट का दिन है मैं तमाम चटकूजा की तरफ से तमाम देश्वासियों को हमने ग्रामिण वासियों का हर्देख हर्देख अभी नंदन करता हूँ और दुआएं करता हूँ कि आप हर साल इसी तरह से छट मनाते रहें हर साल आपके जिन्दगी में खुश्या आती रहें चुनाव चीन अननाम बता देते हैं जी मेरा नाम है कमाल खान और मेरी पतनी फरजाना खातुज जो साहोग पंचैर से चुनाव लड़ रहे हैं मुख्या परतियासी और उनका चुनाव चीन है कलम और दवाद कमाल वाई के लिए एक सैर बोलना चाह रहे हैं विपक्षी नेता बहुत सारा उन पर जो अरूप लगा रहे हैं कि समंधर कर चुका तसलीम उसको समंधर कर चुका तसलीम उसको खाजाने खुद ही बहार आ रहे हैं तो सर आपका क्या मुद्धा है जो आप जो लड रहे हैं क्या मुद्धा रहा आपका देखे मुद्धा इंसान क्या तलास करता है इंसान जो कंडिडेट तलास करता है वो कंडिडेट में देखना चाहता है कि इसके अंदर क्या इसी चीज है जो हमारे समाज के लिए भलाई इस पंचायत की एक एक चीज आपको गेंती कराता हूं पंचायत में सबसे पहले तो घुसकुरी है और ये नॉर्मल सी बात है हर जगा होती है हमने भी जाना है आप भी जानते हैं लेकिन जब हमें एक समझ लिजे कि बिद्वाओं से और पैसा लिया जाता है मेरतु पर्मान पत्र बनाने का तो समझ लिजे कि समाज कहां तक जा चुका है और समाज के वो पर्तिमीदी जो है जो ऐसा पैसा लेकर इस्तमाल करते हैं उनसे ज़र आप पूछेगा कि ऐसा क्यों होता है वो कहें अगर नहीं मालूम है तो माफ केजेगा फिर आप देश की चौकिदारी ग निला है अब मेरे घर के अंधर में तरवाज़ा मेरा मेरे पास बी घटेयों की शादी होगी वाप पे आपके पास वींते शांधान नहीं तो फिर जब आपके पास बीवान मौजओién नहीं तो फिर आपकी बेटी हो या हमारी बेटी हो वह कहां पए उसकी बारात आएगे जाया है मुह लटका कर जाएगा इस पर क्या वोलना चाहिए आपसे जे मुझे बेहत खुसी है कि उन्हेंने इस नारे को दिया और मैं कहता हूं जैसे हनुआन को संजीमनी बुटी मीली थे उसी तरह से उठोने हमें ये नारा दे कर एक संजीमनी बुटी दे दी है कि घर सब्सक्राइब और करोना काल के स्टेज में बेचा था जब मेरे ही समाच के लोग जैसे साहो पर रही हिलवारा तरवारा मुर्वारा करें मेरा फीचला वीडियो ठाकी देख लिए उन तमाम मजदूर टाप के लोगों कुछ मैंने देखा कि एक दोंगा उनके फास्ता और क गुजार हो मैं अपनी पत्नी का फरजाना खातुन का कि जब मैं आया और मैं आखे पूछा अपनी पत्नी से कि बताओ अगर करोना हम दोनों को हो जाए हम दोनों इस दुनिया में ना रहे इस दौलत किस काम की है इस से पहले इस दौलत को लुटा दो समाज में कि जो जिन् पहले से काम करते हैं जनता के लिए इसलिए आप चैनल पर 1857 की आजादी के बारे में कुछ बोल रहे थे आप उसके बारे में थुड़ा जनता को बता दें नहीं सन 1857 नहीं मोला मैं 1947 बोला मैं 1947 भी अधेश को आजादी मिले थी और तो एक गाउं ऐसा में था जिसे आज तक आजादी नहीं मिले हैं कुछ साव में और मुस्लिम महले में ही आजादी क्योंकि आप देखिए मैं इसलिए कह रहा हूं मैं जलत लेते हो तो मैं मांपी चा और इस समाज में एक वार्ट मिंबर के साथ चलने के लिए पचास लोग मिल जाएंगे एक आपको जीला परिश्थत के साथ चलने के लिए हमारे यहां 100-200 लोग मिल जाएंगे लेकिन अगर किसी मुख्या पर्ट्यासी के विरूध में अगर मैं खड़ा हो जाओं तो मेरे साथ चलने के लिए लोग नहीं आएंगे जायसी बात है जो अच्छा काम करेगा उसका अभिरूधी भी जादा होगा तो और पहले से रोजव राजनीती में हैं तो गवाँ में उनको बहुत सारे जन्ता को डरा के लगते हैं लेकिन मैं शुगर गुजार हूँ साहो पंचायत के तमाम युवाओं का जिन्होंने मुझ जैसे नाचीच को गले से लगाने के लिए अपनी इतनी महलते की मुद्दा यहां तक कह दिया है कि आपको हम अब साथ लेके चलेगे और जब मेरी चान जाती है तब आपकी चायेगी इतना भरोसा हमारे युवाओं ने मुझे दिया मुझे पक्र होता है और मैं डियम साब को भी कहना चाहूंगा खास करके चैनल के माधियम से के साहों की इस्तिथी बहुत ही नाजुक है यहां के हालात बहुत नाजुक है जहां वोटरों को घर में जाके भी धंकाया जा रहा है एलक्षन के बाद उनके हाथ काटने की भी धंकी दी जा रही है उन्हें मारने की भी धंकी दी जा रही है लेकिन होता क्या है कि चुलाबी महाल है जिनकी जुआदत होती है उससे बास नहीं आते हैं है और हम भी जानते हैं कि होना कुछ नहीं है लेकिन Templ Guru डिराने के लिए जुकिया जाता है काम ये कहीं न कहीं उनके अधिकारों को लोगतंतर कि आज़ादी उन से चीना जाता है आप जनता के सिवक हैं दिल जित्ते आप दिल जीतिये, सब लोग आपके साथ हो जाएगे, लेकिन अगर आप बहखा के, डरा के, धमका के अगर चाहिएगा, तो माफ किजिएगा, ये जन्ता आप गो नहीं है, मेरा भी ऐसा मानना है कि आप कंडिडेट के रूप में किसी जन्ता को डरा के बहला के ऐसा काम नहीं करें, आप खुल के जन्ता के बीच में उतरें, और आप विपक्षी पार्टी को किस परकार देख रहे हैं? कि नीन मेरत उमना हें जितना फ्यार दिया हें हमारे पंचित के सबसे जादा हमें प्यार ynिलिया है जिने पचपंभ्या कहते ते हैं जो गरीब लोग यह नहेंनी के पास बैटा उंपके गरीब का वेटा अज पास पिए कुझा करсьे सफ़के गपना नफा थार को मैं मैं करके एक बात बता दूं कि मेरी माँ बखरी चलाने वाली कावेटा हूं और आज के टाइम में मैं नेता चला रहा हूं दियान और इतना आसानी से इलक्षन नहीं जाने वाला जो आप सोच रहे हैं इसके लिए बहुत मेनत भी जरुरत है बहुत लगन की जरुरत है लोसों के दिल में उतरने की जरुरत है हमने क्या कि उन्हों को बाप कहके आया हूं मां कहके आया हूं भेन कहके आया हूं तो कुछ लोगों ने कमईंट किया यह चुनाभी नाटक है मैंने एक करीब मुखे उसके क्या हूं अंतिम संस्कार के लिए जो में तो साटिफिकेट की आवाज उठाई तो किसी ने हमें कहा कि यह भी तो चुनाभी नाटक है मैंने कहा है अगर यह नाटक आपके पिताजी ने किया तो मुझे यह करने की जुरत नहीं पर एसा नाटक आप भी करें और करने दे समाज को जिसे समाज का भला हो सके हमारी युवाओं का भला हो सके अच्छा दिल्ली के जंतर मंतर पर आपने भासन दिया था उसे काफी लोगों ने पसंद किया आपको उसके बार लिए प्राइज भी मिला तो क्या जर्वा भासन दिया था आपना किस मीद्व मुद्वे को लिक्या मुद्दा जुरा था डॉप्टर कफील के से कि जो गरीबों के बच्चे का इलाज करते थे और उन्हें वो जेल में डाल दिया गया था तो डॉप्टर कफील साब की बीवी आई थी उनके साथ हम लोग बाराख खंबा रोड चले के जंतर मंतर तक चले और जंतर मंतर में यह पहसी हम बर चीटने के लोग है नौर्मल आते हैं उसको बोलने के आदाधी चींगनली जाते हैं उसके उपर चितने कानून बनाए जाते हैं सब जिर्फ गरीब के लिए बनाए जाते हैं अमीर का मानना क्या है आजकर क्या हो रहा है पुरे बिहार में देख लिए दारू बंध है दारू मिलती है दारू पकड़ी जाती है गारी पकड़ी जाती लेकि माली कहां यह बहुत बड़ा सवाल है आपका भी मार्मी से क्या लगाऊ सर आपका जो चुनावी परचार उसमें जो गम्छा यूच किया गया वो भी मार्मी से करता है तो आपका क्या लगाऊ आप बताए जटा देखें यह फिंप आपको बता दूँ गम्छा दो साल से दिया जाना और इसलिए दिया गया था कि मैं सोचा कि पीला गंचा दूं तो लोग कहेंगे फलाने धरम को मानता है कि हरा गंचा दूं लोग कहेंगे इस धरम को मानता है मैं किसी धरम और जाती कब नहीं मोताज मैं आपके प्यार और विश्वास का मोताज जो चाहिए समाज के लिए एकत हूँ कोई कहता है मैं कोई के मैं का अधर जीत गए तो सबसे पहले पांच वो गाम क्या है आपके पंचेद में जो आपके चाहिए जी सबसे पहला काम जो मिरा है वो सबसे पहला काम में रहा है कि युवाओं के लिए मुझे प्लेग्राउंड बनाना है क्योंकि जब आपका लड़का दोड़ना सीखेगा जब आपका लड़का खेलना सीखेगा जब आपका लड़का पढ़ना सीखेगा तब जाके उसको काम या भी हासिल होगी किस लिए बनाते हैं कि हमारी बॉड़ी में अगर कोई कमी है तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर देखे कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा लेकिसा ऐसे पंचायत के अंदर में पूरे पांस साल के अंदर में एक भी कैम्प नहीं लगा हुगा स्वाफ्तिकेंट कि यहां के जो परतिनी दी होते हैं वह तीन चीज पर फोकस करते हैं इंदरा आवाज सौचाले और बिर्दा पैसे बस वही हुआ सौचाले बीस हजार दो हजार एक इनकी इतनी ही राजमितिक हैं जिसमें पैसा नहीं मिलता उसमें नहीं जाते हैं घरी आप इंप बताएए कि आप इसे करके बिठाओं निचे तो मैं भी तो जुपूंगा अगर मैं आपका हाथ बगर खड़ा करो तो मैं भी खड़ा हूं मजाईजी वापी मज्य हुए खिलारी है अच्छा सबसे बड़ी जुरूरी है, शिक्षा पे ध्यान देना, आज मारी सुनों का हाल देख लिए, सबसे ज़्यादा पान मेरी घुटके, थूख के दाग मिलेगे, वो सिक्षा का मंदिर, वो विद्या का मंदिर, उसको मंदिर की तरफ बना करना चाहिए, कि लोग वहाँ जाएं आपके बच्चे सिक्षित हूँ और मैं हर माबाप से हाँ जूर के गुजारिश करूँगा मुझे टीचर ने भी कंप्लेंट किया है कि यहां तो इसकुल में भेज दिया जाता है बच्चों को लेकिन माबाप कभी यह पूछने नहीं आते कि मेरे बच्चों को क्या पढ़ाए जाता है मेरे बच्चा कितना बढ़ा है कितनी जो केशन उसको मिली है यह सवाल हम से क्यों नहीं करते हैं यह खास करके मास्टरों ने कहा कि आप परिवार से उन से पूछए हैं कि हमारी स्कूल में क्या कमी है जो आप जाते नहीं तो मैं हर माँ बाप से कहूंगा कि ये पौधा जो आप लगाएं हैं ये बच्चे आपका पौधा हैं और सीच सीच कर इसे बढ़ा कीजिए और अच्छा बेहतर बनाईएं हमारे जो बुजर्गों ने कुर्वानिया दे हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए जो आजादी हमें मिली है उसे गवाएं हमारे बच्चों को खुल के सांस लेने की आजादी होनी चाहिए खुल के अपने वीचार को रखने की आजाती होनी चाहिए उस आजादी के लिए आप लड़े भी स्कोल बहएं। बिलकुल सजाकर भीसे हैं। जैसे अब प्राविट स्कुल में भीसे हम मास्टर से व दो हफ़ले पुछे व कारा चूल ही है। आप आते तो ऐसा होगा या नहीं होगा बिल्कुल अब हम इस प्रवाद का बिजवाब देना चाहेंगे आपने देखा होगा जितने मुख्या जीते हैं उसमें से गरीब फैमली से कौन है एक का बिना मताई आप पूरे चैनल पर दावा करता हूं आपसे गरीब का बच्चा सकता है मिरे सारे जतने भी गरीब तक लिए जो आज हमें अपना बेटा मानते मैं उन नहों कैहना चाहता हूं कि बाद मुझे करते मिरे बाब आप मुझे सिर्फ एक बाद बताईए कि आपका बेटे को अधिकार जल सरकार देती है लड़ने का तो फिर आपका बेटा चुनाप क्यों नहीं लड़ता क्यों क्यों कि कुछ लोग सोचते हैं यह गरीब वो अमीर की तरह भागते हैं और अमीर से अकसर लोग दोस्ती करते है लेकिन जब आपको बलट की जड़ुत परियाद के घर में बीमारी की जड़ुत परे तौमीर को पौन करके देखो उसका दरवाजा हमेशा बंद मिलेगा या तो उसका मुबाइल सुचोप मिलेगा जब आपको मदद की ज़रुवत होती है तब उसका दरवाजा बंद हो ज इसलिए आपस में लड़े नहीं, वो आपका भाई है, आपके रिलेशन का है, आपके दीवार का आपका परोसी है, तो इसलिए उनसे भी प्यार करें और समाज को आगे बढ़ाएं, अब मुद्दा आया, दूसरा वाला आया कि हमने दो काम बताएं, तीन काम बताएं, तीसरा हमारे गाउं में कैसे आएगा, और हर एक पंचायत के हर एक वाट में विवाभवन होना चाहिए, जैसी बात है, क्योंकि अब पॉपलेशन बढ़ती जा रही है, गलियां संक्री होती जा रही है, विवाभवन नहीं रहेगा तो साधी कहां भी हो पाएगी, आपका नभरन गाउं के अंदर में, तो मैंने उनकों देखा मंदिर पे थे, तो मैंने जैसे हाथ रखा, तो उनके आखों से आसों गिरने वाला था, मैंने पूछा क्या हुआ बाबाबा, मैंने सीने से लगाया उनकों, और पूछा क्या हुआ, तो वो रोने लगे, रोने के बाद जब वो पंटी मारके दिखाएं तो पूरे पीछे में जखम था और जो धोती थी उसमें सटी हुई तो आप एक बाद बताएए उस 80 साल के आदमी से जिसको उठने की ताकत नहीं है वो इलाज का पैशा कहां से कमाएं पूछने के बाद कोई परतियासी किसी के पास नहीं जाता आप इतना उमीद दिलाएं जनता को कि आप उन तक जाएंगे उनकी समस्या को सुनेंगे यह तो मैंने पहले कहा, अरे एलेक्षन तो अभी आया है मेरा, मैं तो पूरे पिछले पांस साल का रेकॉर्ड बता रहा हूं कि आप मेरा कोई साल भी वीडियो निकाल के दिखाए, एक वीडियो में भी अगर मैंने किसी घरीब किया गया उसकी मदद ना की होगी, और उसके म मैं जब आ रहा था आपके गाओं में, तो गलिया बहुत संक्री तो मिली ही, साथ में जगा जगा पे रोट खराब मिले, उपर से पानी मिला, आप जित्ते हैं तो क्या करेंगे आपको उनके लिए, कुछ उपाइने का नहीं है, हमारे जो अभी प्रतिनीदी का एक नारा थ कि आप हमें एक मौका दीजे, पिछले पोस्टर में भी लिखा था, कि आप हमें एक मौका दीजे, हम विकास की गंगा बहा देंगे, अफिर जो आदमी आपको पूरे दस साल में नाला, नाली, खरंजे से न निकाल पाया हो, उसको आप पांट साला और देके क्या करेंगे जाहिर सी बात है, एक बार मौका मिल गया, दुबारा नहीं मिलेगा, आप काम नहीं करेंगे, तो दुबारा मौका नहीं देगी जनता, अब जनता बुरवक नहीं रही, सिक्षित हो रही है जनता तो हमें और जो भी लोग है, आपको चारी क्राम बताएं, पाच्मा भी सुनिये लिए, पाच्मा यहां जैसे पबलिक है, हमारे हिंदु भाई भी है, उनके पास समसान घाट नहीं है, जो अंतिम संसकार के लिए होता है, हमने बहुत जगा पे देखा है, किसी को खेट में जला दिया, किसी को नदी के किनाने जला दिया, किसी को गाची में जला दिया, नहीं, आपका एक समसान घाट होना चाहिए, और वो समसान घाट होना चाहिए, और जहां आपको एक ही जगा ले जाके जलाया जा सकते, आपका अंतिम संसकार किया जा सकते, वो आपके पास समस जिसे भी कहूंगा कि साहो जितनी वरी पंचायत में जो लोग छटका तहवार मनाते हैं उसके लिए एक छटका घाट बन माने की कुछिस की जाए साहो पंचायत में सबसे पहले छट घाट भी होना बहुत जरूरी है जो लोग देखे हैं साफ सफाई करके जाते हैं लेकिन चटका घाट होगा तो और भी रौनक बढ़ेगी हमारा समाज और भी उन्नती कर पाएगा जनता को हम एक बात बता दे कि भाई साब बहुत मजह हुए राजनीती में अच्छे से भासन कर लेते हैं बात करें तो पूरा दिन निकल जाएगा लेकिन आज के लिए यहीं तक रख रहे हैं सर आप एक बार नाम कंडिडेट का नाम बता देते चुनावचीन बता देते जे मेरा नाम कमाल खान और मेरी बिबी का नाम है फरजाना खातुन जो साहो पंचायच से मुख्या परत्यासी है जिनका चुनावचीन है कलम दबाद तीन नंबर पे कलम दबाद तो जब कलम दबाद का बटन दबाएंगे तभी तो गाउन को आगे बढ़ाएंगे यह पूरी इममानदारी के साथ समाज को बदलने की कोछिशिस करूँगा अपको आपस में लाने की कोछिशुशुश करूँगा UP चलते चलते एक बात पूछ रहे थे इस बार पहली बार है जिला पड़ीसाद मुख्या और वाट पारसद का एबियम से चुनाव हो रहा है यह क्या है कि कुछ लोग है जिनको वोट डाले का नहीं पता हो जो पढ़े लिखे लोग हैं उनका वोट ज्यादा माइने रखेगा और जो हमारी महलावर के हैं वो जाती है जाने के बाद कोई साई बटन मिला टीप देती है नहीं आपका अधिकार है पूरा पहले आप डरें किसी से नहीं आप जाएं और जाने के बाद पूछें कि पहला डबा जो है वाड मिंबर का दूसरा मुखिया का है फिर तीसरा आपको समीती का है फिर आपको जिला परिशत का है तो ऐसे पूछ लें बाहर में बैठें उन्हें पूछ लें कि यह किसका डबा है यह ना पूछे कि छाप कौन सा है वहना लोग अपना छाप बताएंगे तो सिर्फ डबता पूछना है कि यह मुखिया का है यह वाड मिंबर का है उसमें डबा आराम से दरने की कोई जरूत ने यह अपका अधिकार है और इसी अधिकार के साथ कोई सरकार बना पाता है और आप गये ऐसे दवा दिये अन्जादी भाग है अब मसीन आपको काटेंगी थोड़ी नहीं कटेंगी वह आपको हग दिलाएगे इसलिए सोच समझ कर वोट करें ठीक है इसी के साथ हम अपने चैनल पर आपका तहदिस सुक्रिया करते हैं आपने एक शेर कहा था मैं भी एक शेर सुना देता हूँ वो एक शेर है हमारा भी कि नम वो लिखा था मैंने कि ना मोतियों की माला से ना धोलकों की ताल से और साहोप पर चार पहत्यास बदला जाएगा बसकलम और दावाद से थैंक्यू उसी के साथ जनता का थैंक्यू करना चाहते हैं मैंने चैनल पर लाइक करें सियर करें चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करें लाइब नूप नीज फर्हान खान लाइब नूप फर्हान खान इसको को आप इसक्राइब करें और इनके विवर्स वराइए आपसे जितने दोस्तियार है उन तक पहुंचा दे आप वीडियो को शेयर करें प्ले और आके मिहनत करने से इनको भी प्लमिल जाए और इनका भी चैनल आगे बढ़ जाएं क्योंकि आपकी ही आवाज आप तक पहुंचाते हैं हम लोग को चुल-चुल का घर तक इतनी भेनत करते हैं सिर्फ हमारी आवाज आप तक ले जाने के लिए आते हैं शुक्रिया थैंक यू